अब तक के लेक्चर में हमने देखा कि स्टील के कनेक्शंस, एक rivetted connection, bolted connection और हमारे ये वेल्डेड कनेक्शन। इसके बाद फिर हमने रिवेट के बारे में देखा कि रिवेट क्या होता है। तो ये रिवेट का shank, ये रिवेट का shank और ये रिवेट का हेड, ये देखा, और shank का डायमीटर जिसको हम फाई से जिसको हम फाई से डिनोट करते हैं। इसके बाद फिर हमने आगे देखा रिवेट के एडवांटेजेस और रिवेट से हम किस तरीके से मेंबर को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर हमने स्पेशल टर्म देखा shank, यानी फाई, यानी कि diameter of rivet in mm, और उसके बाद ये ये देखा डी। फिर हमने डी और ये जो shank है इसका हमने एक रिलेशन देखा था। उससे पहले हमने टाइप्स ऑफ रिवेट्स देखे, ये है रिवेट और rivetted connection में इस तरीके से हमारा रिवेट जुड़ने के बाद ये कहलाया जाता है grip, जहां जहां तक रिवेट लगता है, यानी कि रिवेट के shank की लेंथ, ये shank था ना, इसको हम shank बोलते हैं, तो रिवेट के shank की लेंथ जो कि कनेक्शन होने के बाद होती है उसको हम बोलते हैं, वो होती है grip के बराबर, यानी कि जितने में हमें कनेक्शन लगाना है, ये होता है हमारा grip. ये है हेड और ये है जहां हमने हेड बनाया है रिवेट में। इसके बाद फिर हमने देखा था कि ये जो डी है यानी कि ये dia of hole है, इसका रिलेशन क्या है इस फाई से, तो रिलेशन है फाई प्लस वन पॉइंट फाइव, यानी कि फाई में वन पॉइंट फाइव अगर हम ऐड कर देंगे पच्चीस एम एम तक के लिए, अगर फाई हमारा पच्चीस एम एम तक का है तो, और अगर वरना डी में हम दो एम एम ऐड कर देंगे अगर वो ट्वेंटी फाइव एम एम से बड़ा है हमारा रिवेट। अब हम आगे देखते हैं टाइप्स ऑफ जॉइंट्स। तो टाइप्स ऑफ जॉइंट्स में अगर हम देखें तो दो टाइप के हमारे पास जॉइंट्स होते हैं जो हमने पढ़ रखे हैं और भी सब्जेक्ट में पढ़ा हमने, खास तौर से वर्कशॉप में पढ़ा है, lap joint और butt joint. अब lap joint क्या होता है, जब हम किसी भी चीज को इस तरीके से ओवरलैप करके, जैसे ये है एक स्टील की रॉड, अब इस स्टील की रॉड से एक और स्टील की रॉड है हमारे पास, ये इन दोनों को ज्वाइन करना है, तो हमारे पास क्या क्या मेथड है, या तो हम ऐसा कर सकते हैं कि भाई एक स्टील की रॉड, एक स्टील के ये रही प्लेट रॉड जो भी है, और उसके ऊपर इस तरीके से हम उसको थोड़ा सा ओवरलैपिंग कर दें, ये हमने लैपिंग कर दी, और उसके बाद यहाँ पर हमने होल करके यहाँ पर लगा दे रिवेट या बोल्ट, कुछ भी जो है हम चल सकते हैं, कनेक्शन कर सकते हैं। एक हो गया ये, देख देख लेते हैं आगे। देखिए इस तरीके का है, इसमें क्या है कि एक प्लेट ये रही और एक प्लेट ये रही। अब इन प्लेटों के बीच फोर्स कैसे लगेगा, इस तरीके से। जब इस तरीके से ये दोनों प्लेटें एक दूसरे से दूर जाना चाह रही होंगी, लेकिन ये नहीं जा पाएंगी क्योंकि अब हमने इनको कनेक्ट कर दिया है। कनेक्ट कैसे कर दिया है, ये ये बीच में ओवरलैपिंग करके।
यहाँ देखिए अब, अब इजीली समझ में आ जाएगा कि ये एक प्लेट है, इसमें एक प्लेट नीचे रहेगी, एक प्लेट थोड़ी सी ऊपर रहेगी और ये हमने यहाँ पर रिवेट्स लगा देंगे। इस तरीके से अगर हम ज्वाइन करते हैं तो वो हमारा कहला, कहलाया जाता है lap joint, वो हमारा होता है हमारा lap joint. अब इसके बाद अगर हम देखें अगला जॉइंट जो कि butt joint, तो butt joint हमारे दो टाइप के होते हैं। butt joint में करते ये हैं हम कि जो प्लेट होता है, प्लेट और दूसरी प्लेट, जैसे कि एक प्लेट ये रही तो दूसरी प्लेट हमें जोड़नी है, वो भी इसके बराबर ही हम रखते हैं, प्लेट ए और इससे हमें जोड़नी है प्लेट बी, तो दोनों दोनों हम बराबर बराबर रखेंगे। लेकिन इसमें डिफरेंस क्या आएगा, डिफरेंस ये आएगा कि इसमें हम एक और प्लेट लगा देंगे, या तो एक और प्लेट लगाएँगे या फिर हम दो प्लेट लगा देंगे, एक ऊपर एक, एक नीचे, और एक रिवेट यहाँ पर लगा देंगे और एक रिवेटिंग यहाँ पर कर देंगे और ये प्लेट हो गई ज्वाइन। ये जो ऊपर वाली प्लेट है इनको हम बोलते हैं cover plate है, इन दोनों प्लेट को हम बोलेंगे cover plate. आगे देख लेते हैं हम एक बार, देखिए ये है हमारा cover plate में दो टाइप की हैं, एक है single cover plate, एक है डबल कवर, cover plate. अगर हमने एक ही तरफ लगाया है, जैसे ये मेन प्लेट ये थी और एक ये थी, प्लेट ए और प्लेट बी, इन दोनों प्लेट को जब हमने ज्वाइन करना था तो हमने ऊपर ये लगाई cover plate और cover plate के हेल्प से हमने इसको ज्वाइन कर दिया। अब नीचे इसका जो प्लान है वो भी समझना जरूरी है। देखो ये तो है इसका, ये है इसका सेक्शन व्यू, सेक्शन व्यू ये रहा, और इसके बाद प्लान व्यू क्या है इसका, प्लान व्यू है ये। प्लान व्यू कैसे बना हमारा, जब हम इस तरीके से ऊपर से देखेंगे इसको, तो ऊपर से देखने के बाद हमें यहाँ पर दिखाई देगा, जब हम ऊपर से देखेंगे एक तो हमें ये वाली जो प्लेट है बड़ी वाली, ये प्लेट दिखाई देगी ये, तो हमने वो प्लेट बना दी, ये रही। फिर हम जब ऊपर से देख रहे हैं तो हमें ये वाला हिस्सा भी दिखाई देगा, यानी ये प्लेट भी दिखाई देगी, तो हमने इस तरीके से ये प्लेट भी बना दी। इसी तरीके से ये वाली प्लेट भी दिखाई देगी हमें, हमने ये प्लेट भी बना दी, ठीक है। इसके बाद अब इन दोनों, इन सभी के बीच में ये जो दोनों प्लेट के बीच में ज्वाइन हो रहा है, ये भी तो हमें, हमें दिखाई देगा जब हम प्लान बनाएँगे तो, लेकिन क्योंकि ये हिडन है इसलिए हम इसको हिडन लाइन में बनाएँगे, तो ये हम इस तरीके से बनाएँगे हिडन लाइन में। तो ये हमारा कौन सा, कौन सा जॉइंट हो गया, ये हमारा हो गया butt joint, ठीक है। अब इसके बाद हमारा यहाँ पर फिर हम रिवेट्स दिखा देंगे इस तरीके से। अब butt joint में ये था हमारा single cover butt joint जिसमें हमने एक ही प्लेट लगा रखी थी। अब एक होता है हमारा डबल कवर butt joint, इसमें हम दो cover plate लगाते हैं, एक cover plate लगा दी ऊपर और एक cover plate लगा दी नीचे। देखिए ऊपर नीचे दोनों तरफ से हमने cover plate लगा दी है। अब यहाँ आई I S code की जो रिकमेंडेशंस आ गई हैं आपके लिए, वो ये आ गई जो याद रखनी है न्यूमेरिकल्स के लिए हम, हमें कम आएँगी, कि प्लेट की जितनी भी थिकनेस होगी, ये टी, जो भी थिकनेस है प्लेट की, या फिर यहाँ पे कह लें ये टी, प्लेट की जितनी भी थिकनेस होगी उसका five by eight T thickness हमें माननी पड़ेगी किसकी, cover plate की। ये मिनिमम थिकनेस हमें माननी ही माननी माननी पड़ेगी और हम इतनी ही मानते हैं, फाइव बाई एट टी। यानी कि अगर आपका ये सिक्सटीन एम एम की अगर आपकी प्लेट है, जो मेन प्लेट है जिसको आपको ज्वाइन करना है, जो मेन मेंबर है, तो आपकी cover plate प्लेट कितनी होगी, सोलह इंटू फाइव बाई एट, यानी कि टेन एम एम की आपकी cover plate होगी। अगर आप single cover joint single cover plate लगाना चाहते हैं तो भी ये वाली टेन एम एम बैठेगी, डबल लगाना चाहते हैं तो ये भी टेन एम एम की बैठेगी और ये भी टेन एम एम की बैठेगी दोनों। ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। यहाँ से अब न्यूमेरिकल्स के लिए रिकमेंडेशन स्टार्ट हो गई है, हमें ये सब ध्यान रखना है क्योंकि आगे जाके न्यूमेरिकल्स करने हैं इसके। अब फाइव बाई एट्टी में एक चीज और देखते हैं, अगर मान लो जो हमें दो प्लेट जोड़नी है, टी क्या है, टी है thickness of the plate. Plate कौन सी, जो हमको जोड़नी है, जो मेन मेन मेंबर है हमारा। cover plate तो हम लगा रहे हैं, ये तो cover plate हम लगा रहे हैं, लेकिन मेन मेंबर ये है। अब अगर थिकनेस दोनों प्लेट की अगर अलग अलग हुई, मान लो ये हुई टेन एम एम और ये हुई ट्वेल्व एम एम, अब कौन सी मानेंगे, टी कौन सा मानेंगे, तो याद रखना टी हमेशा हम मानेंगे जो हमारा थिकनेस होगी इस केस में बड़ी वाली, यानी कि जो ट्वेल्व एम एम थिकनेस होगी ना उसको हम मानेंगे, तो हम फाइव बाई एट लगाएंगे इसमें ट्वेल्व वाले में। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं, यहाँ थोड़ा सा थ्री डी में दिखाया गया है butt joint. इसमें देखिए ये यहाँ एक ये रही मेन मेन प्लेट और एक कवर cover plate ऊपर लगाई गई है और एक ही cover plate ये नीचे लगाई गई है। दो दो cover plate लगा रखी है और इस तरीके से इसको ज्वाइन कर रखा है। अब हम देखते हैं फेलियर, शियर फेल। देखिए कई टाइप के हमारे फेलियर होते हैं रिवेट्स में और प्लेट में। अब किसी भी अगर हम अब यहां से हमारी डिजाइनिंग स्टार्ट हो जाती है, Rivet connection को किस तरीके से हमें डिजाइन करना है। तो देखो डिजाइन करने का मतलब साफ साफ बस इतना है। देखो डिजाइन अगर हम कहते हैं कि हमें किसी चीज को डिजाइन करना है, ठीक है, तो डिजाइन का मतलब क्या हो गया, मतलब ये है कि वो फेल नहीं होना चाहिए, यही मतलब है। डिजाइन करने का मतलब है वो फेल नहीं होना चाहिए। अब जो हमने डिजाइन किया, हम डिजाइन क्या कर रहे हैं, इसमें connections करेंगे, रिवेट के कनेक्शन डिजाइन करेंगे, तो वो जो हमारा कनेक्शन है वो कनेक्शन हमारा फेल नहीं होना चाहिए, फेल नहीं होना चाहिए। फेल होने के लिए हमें पहले ये देखना पड़ेगा कि वो कनेक्शन, हमारा rivetted connection कितने कितने तरीकों से फेल हो सकता है। सबसे पहले हमें यही जानना होगा कि वो rivetted connection हमारे कितने कितने तरीके से फेल हो सकता है। तो फेल होने के इसके छह तरीके हैं rivet connection के। उसमें से आपके मेनली जो चार तरीके हैं, जो फोर आपके तरीके हैं वो तो सिर्फ और सिर्फ प्लेट के हैं, यानी प्लेट किस तरीके से फेल होगी। देखो कनेक्शन में क्या चीज है, प्लेट ली हमने और हमने रिवेट लगा दिया, ठीक है। हमें ये पूरा कनेक्शन अगर फेल कर गया, इसका मतलब या तो हो सकता है रिवेट टूट गया हमारा, या हो सकता है प्लेट टूट गई, ठीक है ना, कुछ भी हो सकता है। तो छह तरीके हैं टोटल फेल होने के, उसमें से जो चार तरीके हैं वो तो हैं प्लेट के, कि प्लेट कैसे कैसे, चार तरीके हैं प्लेट के जो वो फेल कर सकती है, और दो तरीके हमारे रिवेट के, कि रिवेट कैसे कैसे फेल हो सकता है। फिलहाल हम अभी नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे किस तरीके से फेल होते हैं हमें हमारे रिवेट्स, किस तरीके से रिवेट और प्लेट फेल हो सकते हैं, क्या क्या वो छह तरीके हैं, और फिर उनकी जगह पे आगे और नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे कि उस वो फेल ना हो तो हम क्या क्या रिकमेंडेशंस कोड किए हैं जो हम है उसको ध्यान रखनी है और क्या क्या फॉर्मूले हैं जिससे हम उसको चेक कर सकते हैं। फिलहाल हम इसमें देख लेते हैं शियर फेलियर, कि एक फेलियर होता है रिवेट का, प्लेट का नहीं, रिवेट का। रिवेट देखो शियर फेलियर इसमें भी होता है, शियर फेलियर प्लेट भी हो सकती है, और शियर फेलियर हमारा यहाँ रिवेट भी हो सकता है। इस तरीके से ही बना देते हैं। ये है रिवेट, इस पर हमने ये फोर्स लगाया तो ये टेंशन में आके टूट गया रिवेट। कोई रिवेट है, कोई भी बार है, इस तरीके से टेंशन में इसके ये एक यहाँ से यहाँ से ये दो इसके टुकड़े हो गए। ये हो गया एक टूटने का वे। एक वे क्या होता है जो शियर वाला होता है हमारा, कि इस तरीके से हमने इसको होल्ड कर रखा है, यहाँ पर भी होल्ड कर रखा है, यहाँ पर भी होल्ड कर रखा है, लेकिन जो फोर्स आया उस फोर्स ने ऐसा किया कि इसको इसने इस तरीके से ब्रेक करा दिया और ये एक पीस इसका इस तरीके से बाहर निकल गया। तो ये जो फेलियर है, अब ये शियर फेलियर है हो गया है, और शियर फेलियर किस किस एरिया पर हुआ यहाँ पर, एक तो यहाँ ये, एक ये एरिया, एक ये एरिया और एक ये एरिया, यहाँ पर शियर फेलियर हो गया। तो अब हम देखते हैं कि बोल्ट्स के बाद, अब अगर lap joint है उसका शियर अलग है और जो butt joint है उसमें शियर अलग टाइप से है। अगर हम देखते हैं लैप में, जो lap joint है, देखो ये हमारा lap joint है, एक प्लेट यहाँ एक प्लेट यहाँ, अगर इसको खींच रहा है तो इसमें कहां पर शियर आ रहा है, शियर आ रहा है इस जगह पर। ये देखो ये दो हिस्सों में टूट गया रिवेट हमारा। तो ये शियर किस एरिया पर आया, इस एरिया पर, ठीक है ना, शियर आ रहा है इस एरिया पर। तो जब हम शियर निकालते हैं तो हमें उसके लिए क्या चाहिए, शियरिंग फोर्स चाहिए। अब हम आगे डिजाइन करेंगे, यहां तो हमने देख लिया इस तरीके से फेल हो सकता है ये, हम कैलकुलेशंस कैसे करेंगे, एक तो हमें चाहिए शियरिंग फोर्स, ठीक है, शियरिंग फोर्स ये हो गया क्योंकि यही टोटल फोर्स है जो कि लगेगा यहाँ पर इसको खींचने के लिए। दूसरा हमें चाहिए शियरिंग एरिया। अब एरिया हमें, हमें कैसे मिलेगा एरिया, हमारे पास रिवेट का dia है फाई जिसे shank बोलते हैं हम, और हमें dia of hole भी है जिसको हम डी डी बोलते हैं, तो हमें पाई डी स्क्वायर ही तो लगाना है, ठीक है, पाई डी स्क्वायर बाई फोर इसका एरिया, और हमें मिल जाएगा शियर का एरिया। तो इस तरीके से हमारा ये है shear failure of rivet in lap joint. अब हम आगे अगर हम देखें तो shearing of rivet in butt joint. अब butt joint में देखिए, जो butt joint में हमारा single cover plate का है वो तो सेम रहेगा हमारा lap joint जैसा। देखो यहां पर भी एक जगह शियर हो रहा है, यहां पर भी एक जगह शियर हो रहा है, सिंगल सिंगल एरिया पर शियर हो रहा है। लेकिन अगर हम देखेंगे double cover plate में तो यहाँ पर ये प्लेट इस तरीके से खिंच रही है और ये प्लेट इस तरीके से खिंच रही है। जब ये प्लेट इस तरीके से खिंचेगी और ये इसके साथ जुड़ी हुई है तो ये दोनों प्लेट्स ही पीछे को जाएंगी। जब ये दोनों प्लेट पीछे आएंगी तो यहाँ पर डबल शियर लगेगा, एक लगेगा इस एरिया पर, एक लगेगा इस एरिया पर। तो डबल शियर एरिया मिलता है हमें किसमें, butt joint में। Double cover plate वाला जो butt joint होता है उसमें हमें मिलता है डबल शियर एरिया। तो क्योंकि इसमें एरिया डबल हो गया तो यहाँ पे फोर्स ये काफी अच्छे से रेजिस्ट करेगा और ये शियर में फेल उतनी आसानी से नहीं होगा। और यहाँ पर एरिया क्योंकि कम है तो यहाँ पर हमारी स्ट्रेस ज्यादा जनरेट हो जाएंगी, क्योंकि स्ट्रेस होती है फोर्स अपॉन एरिया, और इस वाले का एरिया क्योंकि कम है इसलिए हमारी स्ट्रेस ज्यादा हो जाएंगी और इसके टूटने की चांस ज्यादा रहेगी शियर में बजाय नीचे वाले हमारे double cover plate के। अब समझ में आ गया क्यों अगर हम ऊपर और नीचे दोनों जगह कवर प्लेट लगा दी तो वो मजबूत तो हो गया कनेक्शन, लेकिन क्यों हुआ मजबूत? मजबूत वो कनेक्शन इसी वजह से हुआ क्योंकि यहां पर हमारा शियर एरिया डबल हो गए। ओके, अब हम क्या क्या है इसके फेलियर हैं, प्लेट किस तरीके से फेल हो सकती है, रिवेट किस तरीके से फेल हो सकते हैं, ये हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। उसके बाद फिर सीधा हम कोड की रिकमेंडेशंस पर आएंगे और हमारे न्यूमेरिकल्स स्टार्ट हो जाएंगे।